हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ttml यानी कि टाटा टेली सर्विस लिमिटेड के बारे में। पिछहत्तर रुपये का करंट प्राइस है और एक समय था कि तीन सौ भी गया था, लगभग तीन सौ के आसपास, दो सौ अस्सी या नब्बे रुपये के आसपास गया था। लेकिन अभी देखिए सिर्फ इसमें गिरावट चल रही है और ओनली गिरावट ही है बस। इसमें चौदह हज़ार सात सौ उनासी करोड़ की कंपनी है, पिछहत्तर का करंट प्राइस है। इसके जो कई शेयर होल्डर्स हैं जिनके की कमेंट आ रहे थे कि इसके बारे में एक वीडियो बनाइए, तो दोस्तों खैर कंपनी तो अच्छी लगती नहीं है, लेकिन फिर भी आज मैं एक इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि अभी इसके जो है रिजल्ट आया है तो उस रिजल्ट को ही देखेंगे। बाकी चीज़ें तो आपको ज़्यादातर पता ही है। कर्जे में डूबी हुई कंपनी है पूरी, बीस हज़ार करोड़ के रिजर्व हैं माइनस में और बीस हज़ार करोड़ की ही लगभग बोल रही है, तो लगभग चालीस हज़ार करोड़ के कर्जे हैं कंपनी के ऊपर। और यही कारण है कि कंपनी में कुछ भी ठीक होता हुआ हमें नहीं दिख रहा है। बस एक शेयर होल्डिंग पैटर्न थोड़ा अच्छा दिखता है, तो देख लेते हैं अभी जो इसका रिजल्ट आया है। साथ ही साथ इसने एक चेंज भी किया है कंपनी में, वो भी देखेंगे। लेकिन देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा talegram का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप हमारे talegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहती है। क्योंकि देखिए हमेशा वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता, तो मार्केट की जो भी इन्फॉर्मेशन आती है, जो भी न्यूज़ आती है, वहाँ आपको दे दी जाती है, तो उसको प्लीज़ ज्वाइन ज़रूर कर लें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। अभी आ चुके हैं देखिए हम सीधे नोटिस पर, और यहाँ आप देख सकते हैं टाटा का ये नोटिस है, नीचे लिखा हुआ है T T M L Tata tele service limited. और अगर नीचे आएँ तो इन्होंने देखिए इस नोटिस में बताया है कि इन्होंने अपना जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है उनको चेंज किया है, और अब जो है ये हैं नीचे सिनू मथाई, इनको चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बना दिया गया है। आज ही ये मीटिंग में फैसला लिया गया है और ये एक मार्च से इसके चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर होने वाले हैं। अब देख लेते हैं इसका रिजल्ट, और रिजल्ट आ चुका है अभी, इसको देखेंगे नीचे चलिए, ये देखिए आप यहाँ पर इसमें बताया गया है ये वाला जो है इसी क्वार्टर का है इकतीस दिसंबर 2022 का, और ये पिछले क्वार्टर का यानी कि सितंबर का है, और ये पिछले साल सेम क्वार्टर का। तो अगर हम टोटल इनकम देखें तो लगभग वही है, दो सौ पचासी थी, दो सौ चौरासी है, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा बहुत हल्का सा जंप इसमें देखने को हमें मिला है। एक्सपेंसेस देखें तो एक्सपेंसेस इस बार कम हुए हैं, एक सौ पचपन रह गए हैं, जो कि पिछले बार एक सौ अट्ठावन थे और सेम क्वार्टर में पिछले साल थे एक सौ सड़सठ। तो यहाँ थोड़ा सा देखिए अर्निंग में फ़र्क पड़ा है, एक सौ अट्ठाईस करोड़ की अर्निंग हुई है, ये एक सौ बीस पहले थी और सेम क्वार्टर में पिछले साल थी एक सौ सोलह। तो यहाँ तो हमें फ़र्क देखने को मिला है। लेकिन देखिए ये जो है इसकी फाइनेंस कॉस्ट, जो इन्हें इंटरेस्ट वगैरह देना पड़ता है अपने लोन पर, ये बहुत तगड़ा है, तो तीन सौ तिहत्तर करोड़ का यहाँ पर है, साथ ही साथ सैंतीस करोड़ का ऊपर है, तो ये कुल मिलाकर हो गया है। ये देखिए दो सौ उन्यासी करोड़ के इन्हें जो है लॉस हो रहे हैं अभी भी इस वजह से, क्योंकि इन्हें यहाँ इंटरेस्ट वगैरह देना पड़ रहा है बहुत तगड़ा, जो कि पिछली बार दो सौ सत्तासी करोड़ था और सेम क्वार्टर में पिछले साल था तीन सौ दो। थोड़ा सा हालांकि हमें ठीक ठाक होते हुए दिखा है, लेकिन कंपनी अभी भी लॉस में ही है और अच्छे खासे बड़े लॉस में है। तो अभी जो है अभी ख़तरनाक है कंपनी, कुछ, कुछ भी मतलब अच्छा दिख नहीं रहा है अभी कंपनी में।
थोड़ा सा अच्छे होता हुआ दिखा है, लेकिन है तब भी लॉस में ही। तो जब तक लॉस में है कंपनी तब तक यही कहेंगे सब बेकार है। अगर देखिए ईपीएस की बात करें तो पिछले सेम क्वार्टर में पिछले साल 2021 में था 106 माइनस में, और पिछले क्वार्टर में सितंबर में 105 माइनस में था, और इस बार खैर 100 से नीचे आ गया है, ये माइनस निन्यानवे आया है। थोड़ी सी राहत देखने को मिलती है, लेकिन कोई भी अच्छा रिजल्ट नहीं है कहीं से भी, अभी भी बेकार रिजल्ट है। जब तक कंपनी प्रॉफिट में नहीं आएगी तब तक इस कंपनी में देखिए इन्वेस्ट करना मेरे हिसाब से तो मुझे नहीं लगता कि कोई अकलमंदी वाला काम है, लेकिन हाँ हो सकता है इन फ्यूचर अच्छा करे, फिलहाल लेकिन दूरी बना के रखनी चाहिए। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।